नमस्कार दोस्तों आज के इस हिल्थ टिप्स के एपिसोड में हम सभी जानेंगे सेहत मंद रहने के लिए और बिमारियों को दूर रखने के लिए कुछ देसी टिप्स के बारे में जिहां देशी टिप्स के बारे में स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ दिमाग का निवास होता है जिस व्यक्ति की काया निरोगी रहती है वो हर शेतर में सफलता प्राप्त करता है क्योंकि स्वस्थ व्यक्ति का ही शरीर और दिमाग पूनरूप से सक्रिय रहता है स्वस्थ रहने के लिए हमारे बड़े बुजूर्गों ने छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखने को कहा है जो बहुत ही कारगर साबित होती है और वैग्यानिक द्रिश्टी से भी बहुत सही है इसलिए आज हम आपके लिए देशी तरीके लेकर क्याएं हैं जो आपको स्वास्थ रखेंगे आज इवन तो इसलिए वीडियो को बिना स्किपके हुए अनता तक जरूर देखेंगा कमाल की वीडियो है आपके लिए पूरे जीवन कामाएगी और पूरे जीवन में आपका लाखों रुपया बचायेगी क्यों क्योंकि आप स्वास्त रहेंगे तो आपके पैसे भी नहीं जाएंगे आपका स्वास्त भेथर रहेगा तो अपने लाइफ को इंजॉय भी करेंगे आपकी राय हमारे लिए बहुत वेलुएबल होती है। आप देख रहे हैं अरवेदिक उप्चार चैनल। आईए दोस्तों अब टिप्स के संबंध में जानते हैं। सबसे पहले तो तामबे के बरतन में पानी पीना काफी फायदे मंद होता है। तामबे में बैक्टीरिया नाशक गुन होता है जो की संक्रमर होने से बचाती है। सोना ही काफी नहीं होता है बलकि सोने से पहले electronic gadgets से आपको दुरी बना लेनी चाहिए क्योंकि ये आपके दिमाग को नुकसान पहुचाते हैं और पुरा आराम नहीं लेने देते हैं नहीं करने देते हैं कि वज़े से आप आठ घंटे की नींद के बाद भी आराम किया हुआ नहीं महसूस करते हैं बलकि असहज महसूस करते हैं जल्दी ठक जाते हैं खाने पर ध्यान देना चाहिए जिहां जरूरत से ज़्यादा खाना आपके शरीर को नुकसान पहुचाता है इसलिए अपने शार पा भी नहीं सताएगा नहीं तो मोठा पा अपने आप में हजार बिमारियों की जड़ होती है सीधे बैठिये जिहां हमें अपने दिन का सबसे ज़्यादा समय बैठ करके गुजारना होता है अगर इस दोरान आपकी कमर या फिर शरीर की मुद्रा सही नहीं होती है तो अन् पूटी लगती हैं पर बहुत कमाल की हैं पूरे जीवन काम आती हैं तो इसलिए यह वीडियो हम लेकर के आए पॉस्चर के संबंध में हमने इस चैनल पर आपके लिए एक कंप्लीवट एपिसोड बनाया हुआ हुआ है जिसमें पॉस्चर के संबंध में बताया हुआ यह सोते वक्त कैसा होना चाहिए और खड़े रहने में कैसा होना चाहिए यह बहुत ज़रूरी है आप एक बार वीडियो ज़रूर देए